जबलपूर की कैंट शेतर में विधुत विभाग की घोर लापरवाही देखने को मिली जहां सदर से गोरा बजार जाते हुए YMCA मोड पर स्ट्रीट लाइट का तार लटक रहा है और इसमें करंट भी प्रवाहीत हो रहा है और जिसे पत्थर से दबा दिया गया है लेकिन सूतरों की माने तो बरसात में तार के भीगने पर इसमें चोतरफा करंट फैलने से सेंट जॉसेफ स्कूल YMCA स्कूल के हजारो बच्चों के साथ साथ रहागीरों की जान को भी खद्रा है जो किसी दुरगटना का रूप ना ले ले अताहा मद प्रदेश विदुत मंडल ततकाल इसका संग्यान लेकर इसका निराकरण करे जिससे जानमाल की हानी ना हो पीबीसी के लिए जबलपुर से रिशी रजक की रिपोर्ट जैश्यराम जैश्यमाकाल मद्यप्रदेश विदुत मंडल की एक घोर लापरवाई हाली में सामने आई है कि कल से वायमसी जो रोड है जो जबलपुर के सदर केंड से होते हुए गोरा बजा बिलहरी के और जाती है उसके सामने एक विदुत के पोल से ताग लटका हुआ है जो कि जमीन में पूरा चूरा है और उसमें करेंट अभी भी प्रवारिद हो रहा है उसे पत्फर से दवा गया है बर्शा होने पर वक करेंट जो है वो फैल रहा है और जिसके कारण जो है जान मान की हानी हो सकती है कल वी एक यूवक उसमें छिपकते वी बचा 6-3 लोगों द्वारा उसे बचाया गया और क्योंकि सामने बच्चे हैं सेकड़ों के हजारों के संख्या में YMCA है सेंड जोसफ स्कूल है सेंड लक्षित स्कूल कॉलेज है हजारों राहगीर आने जाने वाले हैं ये इनकी जान मान की हानी नहों इस बात को ध्यान में रखते हुए मगद सब्सक्राइब करते हुए जो सेकोड़ों हजारों वच्चे उनकी जान माल की रक्षा हो यहाप मेरी मांग है आशा करता हूं कि आप लोग ततकार इसका सुधार कारेकर आएंगे अपने आसपास की हर छोटी बड़ी खबर तेखने के लिए हमारे चैनल पुलिस बीरोक्रेट्स न्यूस को बेल आइकान दबा कर सब्सक्राइब करें जिससे आपको हर खबर समय से मिलती रहे अधिक जानकारी के लिए हमसे संपर्क करें हमारे कॉंटेक नंबर है 9039011886 एवं 9770229999